प्रणाम सद्गुरु जी, अमेरिका में एक कारेक्रम चल रहा है, वैश्विक दुनिया से हिंदुत्तु का खात्मा, आप हमें क्या सुझाव देंगे, इस स्थिती में आप हमें क्या मागदर्शन देंगे? वो तो पिछले 800-900 सालों से यही कहते आ रहे हैं, तो क्या हो गया? वो पिछले करीब 1000 सालों से हिंदुत्व या हिंदु धर्म को खत्म करना चाहते हैं, हम आज भी हैं, हमें इसे मस्बूत करना होगा, दूसरे लोगों के कामों की चिंता न करें, हमें इसे मजबूत करके इसे आकरशक बनाना होगा ताकि लोग इसे अपनाएं हमें जाती और पंत के सभी भिदभाव खत्म करने होंगे ताकि सभी इंसान हिंदू ढांचे के भीतर गरिमा के साथ रह सकें अगर हमने असन नहीं किया तो लोगों को निश्चित रूप से खो देंगे हिंदूत्व का खात्मा अमेरिका के किसी विश्वे द्याले में नहीं हो रहा है उनकी बातों से मुझे फर्क नहीं पड़ता पर हिंदूत्व का खात्मा हमारे गाउं में हमारे शहरों में हो रहा है क्योंकि हमने अपने ही लोगों के साथ भिधभाव किया है इन सीमाओं को तोड़ने का यही समय है और यह बहुत जरूरी है किसी ने मुझसे पूछा एक साथ कैसे काम किया जाए साथ मिलकर काम करने का यही तरीका है सभी सीमाओं को तोड़ देना ताकि आप लोगों को उनके जन्म से नहीं बलकि उनके गुणों से पहचाने अगर आप यह काम करें तो कोई भी से खत्म नहीं कर सकता क्योंकि हिंदू ही पूरी दुनिया का भविश्य है मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आज दुनिया में युवा बहुत तार्किक हो गए है इंसानी बुद्धी इतनी विक्सित हो गई है कि अब उन्हें कोई भी तर्खीन चीज स्विकार नहीं है तो तर्खीन बातें और स्वर्ग का लालच अब ये चीज़ें नहीं चलेंगी अब कोई स्वर्ग नहीं जाना चाता ये एक लौती संस्कृती है जिसने मानव सिस्टम को इतनी गहराई से समझा है और अगर इसे दुनिया को ठीक से भेट किया जाए तो यही दुनिया का भविश्य होगा क्योंकि एक विक्सित बुद्धी को सिर्फ यही चीज पसंद आती है क्योंकि ये कोई विश्वास प्रणाली नहीं है बलकि ये खुशाली का विज्ञान और तकनीक है ये जीने का और मुक्ति पाने का विज्ञान और तकनीक है तो ये अतीत की बात नहीं है मैं चाहता हूँ कि आप सभी हमेशा इसे याद रखें कि सनातन धर्म अतीत की चीज नहीं है ये अतीत की परंपरा नहीं है ये परंपरा नहीं है ये हमारा भविश्य है अगर हम इसे अपना भविश्य बनाना चाहते हैं तो हमें ऐसे लोगों से लड़ने की जरूरत नहीं है, ऐसों से लड़ना जरूरी नहीं है, मैंने सुना है कि बैंगलॉर शहर में आजकल बहुत सारे कुटते हैं, इस पर कुछ रिपोर्ट भी है, वे लोग भूगते हैं, पर उनसे लड़ना जरूरी नहीं है, बस उन्हें अ और कस्बों में हो रहा है और इसका मुख्य कारण है हमारे समाज में मौजूद भेद भाव। इसमें अगर हम एक साथ मिलकर काम करें और उन दीवारों को तोड़ दें जो हमें बाटती हैं तो इसे कोई भी खत नहीं कर सकता।